आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी चीज़ के बारे में जानेंगे, यदि आप उस चीज़ को नहाने के तुरंत बाद अपने फेस skin पर लगाते हैं तो आप देखेंगे दो तीन दिन के बाद आपकी फेस की skin सूर्य जैसी चमकदार सुंदर होने लगेगी। और दूसरी चीज़ उस चीज़ के बारे में जानेंगे जो आप अपने फेस पर बिना क्रीम, बिना मेकअप, बिना फेशियल किए आप अपने फेस skin को चमकदार सुंदर बना सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो ज़रूर पूरा वॉच करना और यदि चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि लाइक आपके बहुत ही कम आते हैं। तो चलिए वीडियो आगे बढ़ाएं। नहाते समय हम पूरी बॉडी skin पर साबुन लगा के नहाते हैं। साबुन लगाने से हमारी skin की जो गंदगी मैल है ये सब साफ हो जाते हैं, ये ठीक है। लेकिन इस बात को भी आपको ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए, बॉडी skin में तो आप भले ही साबुन लगा लो, लेकिन फेस skin पर आपको साबुन नहीं लगानी चाहिए। मैंने कई बार वीडियो में बताया है। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नहाने के बाद आपको अपने फेस skin पर जब साबुन नहीं लगाएंगे तो फिर आपको क्या लगाना चाहिए, वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। नहाने के बाद आपको जो मैं अपनी फेस skin पर लगाने के बारे में बता रहा हूँ, पता है उसमें कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, उसके लगाने से हमारी skin को क्या फ़ायदे मिलते हैं। देखिए, सबसे पहला फ़ायदा तो ये है आपकी skin पर जो समय के अनुसार जो झुर्रियाँ आने लगती हैं, तो झुर्रियों को मिटाने के लिए यह रेमेडी बहुत ही ज़्यादा असरदार है और यह आपकी फेस की skin को प्राकृतिक तरीके से चमकदार बनाती है। और आपकी फेस की skin पर जो सरवन की प्रॉब्लम है, मतलब जो धूप से हमारी फेस की skin सांवली पड़ने लगती है या फिर आपकी skin से glow ख़त्म हो जाती है, तो उससे आप बचे रहेंगे और आपकी skin को हाइड्रेट करता है, आपकी फेस की skin को निखारने में भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। तो फिर आपको करना क्या है, नहाने के दो पाँच मिनट के बाद ही आपको एक चम्मच गुलाब जल लेना है। बस एक चम्मच गुलाब जल में एक चीज़ ही आपको मिला के आपको अपनी skin पर लगा लेना है। दूसरी वो कौन सी चीज़ आपको गुलाब जल में मिलानी है वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन इस बात को आप ध्यान से सुन लें। आप यदि बिना क्रीम, बिना केमिकल आप अपनी फेस की skin को चमकदार बनाना चाहते हैं तो फिर आपको ये काम आज से ही करना शुरू कर देना है। मैंने पिछले कई वीडियो में आपको यह बात बताई है, आज फिर मैं आपको बता देता हूं क्योंकि नए सब्सक्राइबर जुड़ते हैं तो उनको यह पता नहीं रहता। हमेशा सूर्य निकलने के पहले आपको अपना चेहरा धो लेना चाहिए। रात में आप एक गिलास पानी रखिए और सुबह सूर्य निकलने के पहले आपको अपना चेहरा उस पानी से धो लेना चाहिए। बिना क्रीम, बिना केमिकल के आपके फेस की skin चमकदार सुंदर गोरी दिखने लगेगी। आप ऐसा करके देख लो, क्योंकि उस पानी में बहुत सारे पोषक तत्व रात के रखे हुए पानी में, और इसका आपको इस बात का ध्यान जरूर रखना है, उस पानी को ढक के नहीं रखना। आटे की चालनी जो होती है उससे आप ढक के रख दीजिए, रात भर ऐसे ही रखे रहने दीजिए। फिर सुबह छः बजे के पहले आपको चेहरा धो लेना है उस पानी से। सारी प्रॉब्लम चेहरे की खत्म हो जाएंगी, दाग धब्बे वगैरह, चेहरा अपने आप चमकने लगेगा। बिना क्रीम, बिना मेकअप, बिना केमिकल अपने फेस पर लगाए आपका चेहरा चमकदार होता ही चला जाएगा, यदि आपने इस आदत को अपनी लाइफ में उतार लिया तो। अब मैं आपको बता देता हूँ, नहाने के बाद आपको एक चम्मच गुलाब जल में एक चम्मच शहद मिला के आपको अपने पूरे चेहरे पर लगा लेना है और कम से कम पाँच सात मिनट लगा रहने दीजिए और फिर दोबारा से सादे पानी से अपना चेहरा धो लीजिए। ना ही आपको साबुन लगानी है अपने फेस पर, ना ही कुछ और लगाना है, बस ऐसा ही करना शुरू कर दो, आपका चेहरा बेहद खूबसूरत होता ही चला जाएगा। रेमेडी कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि आप कमेंट करते ही नहीं, कुछ पूछते ही नहीं, तो मैं आपको कैसे बताऊंगा। तो ज़रूर कमेंट में कुछ भी पूछा करो, मैं आपको तुरंत ही रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।